100 days survival as a blood villager in Minecraft hardcore world. Video को अंत तक लाजमी देखना और अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ गाइस, आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए मुझे नीचे कमेंट्स में लाजमी बताना। तो डे वन को मैं as a baby villager spawn हुआ और मेरे पेरेंट्स बिल्कुल मेरे सामने खड़े थे जो कि blood villager थे। और तभी मेरे पापा ने मेरे ऊपर अटैक किया और उनके अटैक से मैं भी एक blood villager में कन्वर्ट हो गया। तभी उन्होंने मुझे कहा कि ये गांव वाले हमें जिंदा ना जला दें, इसलिए मुझे तुम्हें अपने जैसा बनाना पड़ा और हम लोग आखिरी ब्लड विलेजर्स हैं। तभी मैंने उनसे पूछा कि ये सब लोग हमें क्यों मारना चाहते हैं, तो उन्होंने मुझे बताया कि ये लोग हमसे डरते हैं इस वजह से। तभी मेरे पापा ने मुझे एक वेपन दिया और फिर मेरे पापा ने मुझे कहा कि जल्दी से यहाँ से भाग जाओ, इससे पहले कि वो विलेजर्स तुम्हें देख लें और वो तुम्हें भी मार दें। तो मैं जल्दी से वहां से भागा, लेकिन तभी एक विलेजर मेरा पीछा करने लगा और फिर मैंने अपने उस वेपन से कुछ विलेजर्स को मारा भी और फिर उन्होंने मेरा पीछा करना छोड़ दिया और मैं जल्दी से वहां से भाग गया। लेकिन थोड़ी दूर जाने के बाद मैंने देखा कि वो विलेजर मेरे पेरेंट्स को जिंदा जला रहे थे और जलने की वजह से मेरे पेरेंट्स मर गए। ये देखकर मुझे काफी ज्यादा बुरा लगा और मुझे उन विलेजर्स पर काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था, लेकिन मैं अभी उनको कुछ भी नहीं कह सकता था। लेकिन मैंने अपने आप से प्रॉमिस किया कि एक दिन मैं इनसे बदला जरूर लूंगा। इसके बाद चलते चलते काफी ज्यादा रात हो गई और कुछ ज़ॉम्बीज मेरी तरफ बढ़ने लगे, लेकिन उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा और वो वहां से चले गए, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात थी। इसके बाद डे टू को मैंने कुछ ट्रीज को चॉप करना शुरू किया और फिर मैंने उससे एक वुडन पिकेक्स बनाई। इसके बाद मैंने कुछ स्टोन माइन किए और फिर मैंने स्टोन के टूल्स बना लिए और फिर मैं अपना बेस बनाने के लिए एक अच्छी सी जगह ढूंढने लगा और फिर मैंने अपने लिए एक अच्छा सा घर बना लिया। इसके बाद मुझे काफी ज्यादा भूख लग रही थी तो मैं खाना ढूंढने के लिए चला गया और ढूंढते ढूंढते मुझे एक village मिला जहाँ के सारे विलेजर्स सोए हुए थे। तो मैंने जाकर कुछ शीप्स को मारा और उनका मीट इकट्ठा किया, लेकिन तभी एक विलेजर वहां पर आ गया और वो मेरा पीछा करने लगा। तो मैं जल्दी से वहां से भागकर अपने घर पर वापस आ गया और फिर मैं सो गया। इसके बाद डे थ्री को मैं उठा और फिर मैं इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए चला गया और एक्सप्लोर करते करते मैं एक ब्लड फॉरेस्ट में पहुंचा और मैं जैसे ही उस फॉरेस्ट के अंदर गया और तभी वहां पर एक तीन सर वाला एंटिटी मेरे पास आया। तो उसने मुझे कहा कि मैं ऑब्जर्वर ऑफ डेथ हूँ और ये मेरा घर है। तो फिर मैंने उसको अपने बारे में बताया कि मैं एक blood villager हूँ और मैं इस वर्ल्ड का आखिरी blood villager हूँ। तो उसने मुझे कहा कि मैं blood villager के बारे में सब कुछ जानता हूँ। तो फिर मैंने उसको कहा कि क्या तुम मेरी हेल्प करोगे, मुझे ब्लड की ज़रूरत है क्योंकि बिना ब्लड के मैं ज़्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकता। तो तभी उसने मुझे कहा कि मुझे रॉ मीट दो। तो मैंने उसको मीट दिया और फिर उसने मुझे फाइव बोटल्स ऑफ ब्लड दे दिया। और फिर जैसे ही मैंने उस ब्लड को पिया तो मैं एक अडल्ट blood villager में कन्वर्ट हो गया और अब मेरे पास टोटल टेन हर्ट्स थे। और फिर उसने मुझे कहा कि तुम्हें कभी भी ब्लड की ज़रूरत हो तो तुम मेरे पास आ जाना। तो मैंने उसको thank you बोला और फिर मैं वहां से चल पड़ा।
इसके बाद डे फोर को मैं और ज़्यादा एक्सप्लोरेशन करने लगा। तो फिर मैं एक्सप्लोर करते करते एक डेजर्ट में पहुंचा और डेजर्ट में मुझे एक अजीब सा क्रिएचर मिला जो कि पता नहीं किसी चीज़ को फोड़ रहा था। तो मैं उसके पास गया और मैंने उससे पूछा कि क्या तुम इसी जगह पर रहते हो? तो उसने कहा कि मेरा कोई भी घर नहीं है। तो मैंने उसको कहा कि तुम मेरे साथ रह सकते हो। तो उसने कहा ठीक है। और फिर मैं उसको लेकर अपने घर पर आ गया। इसके बाद डे फाइव टू सिक्स में माइनिंग के लिए गया और वहां पर मैंने काफ़ी सारा आयरन माइन किया और फिर मैंने उससे अपने लिए आयरन के टूल्स बना लिए। और फिर इसी केव को एक्सप्लोर करते करते मुझे वहां पर एक विच मिली जो कि मुझे जानती थी और वो मुझे कहने लगी कि पुरानी किताबों में लिखा है कि एक blood villager उन VILLAGER से बच जाएगा, फिर उस blood villager को वो ब्लड पिलेजर हराएगा। ये सुनकर मैं काफी ज्यादा शॉक्ड हुआ और फिर मैं उस केव से बाहर आ गया और आकर सो गया। इसके बाद डे सेवन को मैंने एक ड्रीम देखा और उस ड्रीम में मेरे सामने ब्लड पिलेजर खड़ा था। तो मैं उसको देखकर काफी ज्यादा शॉक्ड था। तभी वो मुझे कहने लगा कि फाइनली अब मैं तुम्हें हराकर इस पूरी वर्ल्ड पर राज कर लूंगा और उन सब विलेजर्स को अपना गुलाम बनाऊंगा। तो मैंने उसको कहा कि तुम ऐसा नहीं कर सकते। तो उसने मुझे कहा कि तुम्हें उन विलेजर्स की परवाह क्यों है? उन विलेजर्स ने तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारे माँ बाप को जिंदा जला दिया और तुम उनके लिए मुझसे लड़ाई करोगे। तो मैंने उसको कहा हाँ। तो फिर उसने मुझे कहा कि तुम अभी अपनी पावर्स के बारे में सीख रहे हो और मैं उन पावर्स को ऑलरेडी मास्टर कर चुका हूँ, तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकते। तो मैंने उसको कहा कि तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हें एक दिन जरूर हराऊंगा। और फिर मैं उठ गया। तभी वो मेरा फ्रेंड भी मेरे पास आ गया और मैंने उसको अपने उस सपने के बारे में बताया। इसके बाद डे एट टू नाइन में और ज़्यादा माइनिंग के लिए गया और मैंने काफ़ी सारा आयरन माइन किया और फिर उससे मैंने अपने लिए एक आयरन आर्मर बना लिया और फिर हम लोग अपने घर पर वापस आ गए। लेकिन अब मुझे फिर काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही थी। तो फिर मैं कुछ काउज को अपने बेस में लेकर आया और फिर मैंने उनमें से कुछ को मार दिया और उनका मीट ले लिया। फिर इसके बाद मैंने सोचा कि क्यों ना मुझे अपने उस पुराने वाले village में जाना चाहिए और पता करना चाहिए कि वहां पर क्या चल रहा है। तो डे टेन टू ट्वेल्व मैं उसी village में चला गया, लेकिन वहां पर पिलेजर्स ने उस village पर अटैक किया हुआ था। तो मैंने जाकर उन विलेजर्स की मदद की और उन सब पिलेजर्स को मारा। और फिर मैं उन विलेजर्स के पास गया जो कि मुझसे अभी भी नफरत करते थे। तो मैंने उनको कहा कि मैंने अभी के अभी तुम्हारी जान बचाई है। तो उन्होंने कहा तो क्या हुआ, क्या पता तुम उनसे हमें बचाकर खुद हमें मार दो। तो मैंने उनको कहा मैं तुम्हें नहीं मारूंगा और ना ही मेरे पेरेंट्स तुम्हें मारना चाहते थे, हम तो तुम्हें बचाना चाहते हैं उस ब्लड पिलेजर से। और फिर इसके बाद डे थर्टीन से लेकर फिफ्टीन तक मैं उन लोगों को लेकर अपने बेस पर आ गया और फिर मैंने वहां पर उन विलेजर्स के लिए कुछ घर बनाए। और फिर इसके बाद डे सिक्सटीन से लेकर एटीन तक इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करते करते मैं एक अलग ही जगह पर आ गया था और यहाँ पर हर तरफ बर्फ ही बर्फ थी। तो तभी मेरे ऊपर कुछ स्नो पिलेजर्स ने अटैक कर दिया, तो मैंने उन सबको मारा। इसके बाद डे नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी वन तक मैं एक जगह पर पहुंचा और यहाँ पर किसी का बेड लगा हुआ था और यहाँ पर फायर भी जल रही थी, मतलब यहाँ पर मेरे अलावा कोई और था।
और तभी एक जायंट VILLAGER ने आकर मेरे ऊपर अटैक कर दिया। तो मैंने उसको रोका और तभी वहां पर एक और म्यूटेंट VILLAGER भी आ गया। तो मैंने उनसे पूछा कि तुम कौन हो? तो उस VILLAGER ने मुझे बताया कि वो सबसे ज्यादा ब्रेव VILLAGER था, लेकिन एक दिन उसको कुछ PILLAGERS ने पकड़ लिया और उसके ऊपर कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए जिससे वो ऐसा बन गया। और जब वो अपने घर वापस गया तो सभी village वालों ने उसको निकाल दिया। तो मैंने उसको कहा कि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, मैं भी उन village वालों से अपनी जान बचाकर यहाँ पर आया हूँ और उन्होंने मेरे पेरेंट्स को भी मार दिया। और फिर मैंने उसको blood PILLAGER के बारे में बताया। तो उसने मुझे कहा कि मैं तुम्हारी मदद तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं तुम्हें ट्रेन जरूर कर सकता हूँ। और फिर डे 22 से लेकर 24 तक हम लोगों ने ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी। और फिर काफी देर तक ट्रेनिंग करने के बाद मैं एक ब्लडियर VILLAGER बन गया और मेरे पास 10 और हर्ट्स आ गए और अब मेरे पास एक स्वॉर्ड भी आ चुकी थी। और फिर मैंने उसको thank you बोला और मैं वहां से चला गया। इसके बाद डे 25 से लेकर 27 तक मैं अपने बेस पर वापस पहुंचा। तो मैंने देखा कि कुछ स्केरी वुल्फ्स ने मेरे बेस के ऊपर अटैक किया हुआ था। तो मैंने जाकर उनसे फाइट की और उन सबको मार दिया। और तभी वहां पर वो blood PILLAGER भी आ गया और उसने मुझे कहा कि ये तो भी कुछ भी नहीं है, मैं जल्दी ही इस पूरी वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर दूंगा। और फिर वो वहां से गायब हो गया। इसके बाद डे 28 से लेकर 30 तक मैंने सोचा कि मैं एक blood VILLAGER का स्टैचू बनाऊंगा ताकि सबको पता चल जाए कि blood VILLAGER अभी भी जिंदा है। तो फिर मैं उसके लिए कुछ मटेरियल कलेक्ट करने के लिए गया। तो फिर मैंने कुछ टेराकोटा माइन किया और फिर मैं कुछ शीप्स को अपने बेस पर लेकर आया और उन सबको रेड कलर में कर दिया। और फिर उनका वो लेकर मैंने अपना स्टैचू बनाना शुरू किया। इसके बाद डे 31 से लेकर 33 तक मैंने सोचा कि मुझे अपने टूल्स को और ज्यादा अपग्रेड करने की जरूरत है। तो फिर मैंने अपने उस फ्रेंड को साथ लिया और हम लोग माइनिंग पर चले गए। और फिर मैंने वहां पर काफी सारे डायमंड्स माइन किए और फिर मैंने उससे एक पिकैक्स, एक्स और एक चेस्ट प्लेट बना ली। और उस केव से निकलते वक्त मुझे वही विच वापस से मिल गई। तो उसने मुझे कहा कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, मेरे साथ चलो। तो मैं उसके साथ चलने लगा। और डे 34 से लेकर 36 तक मैं उसके हट पर पहुंचा। तो उसने मुझे बताया कि उसका एक पेट मिसिंग है। और फिर उसने मुझे एक वेपन दिया और मेरे ऊपर एक पोशन फेंका जिससे मैं एक अलग ही जगह पर आ गया था। वहां पर हर तरफ हनी बी ब्लॉक्स थे और वहां पर एक केज था जिसके अंदर I think उसी विच का पेट था जिसकी हिफाजत कुछ म्यूटेंट बीज कर रही थी। तभी उन बीज ने मेरे ऊपर अटैक कर दिया और फिर मैंने उनसे फाइट करके उन सबको मार दिया। और फिर मैंने जाकर उस विच के पेट को आजाद किया। इसके बाद डे 37 से लेकर 39 तक चलते चलते मुझे एक क्वीन बी मिली और उसने मुझसे पूछा कि क्या वो तुम ही हो जिसने उन म्यूटेंट बीज को मारा? तो मैंने कहा हाँ मैं ही हूँ, और अगर तुम मुझसे उनका बदला लेना चाहती हो तो मैं तुम्हें भी मार दूंगा। तो उसने कहा नहीं, मैं तुम्हें thank you बोलना चाहती हूँ क्योंकि वे म्यूटेंट बीज मेरी बीज की हनी चोरी कर रही थी जिसकी वजह से हमें काफी ज्यादा मुश्किल होती थी। और फिर उसने मुझे एज अ अवार्ड एक वेपन दिया और फिर मैंने उसको thank you बोला और मैं वहां से चला गया।
इसके बाद डे 40 से लेकर 42 तक मैं एक्सप्लोर करते करते एक जगह पर पहुंचा और वहां पर मैंने देखा कि एक VILLAGER को किसी ने कैद करके रखा हुआ है और एक स्क्विरल उसकी हिफाजत कर रही है। और मैं जैसे ही उसके पास गया तो वो स्क्विरल एक बीस्ट स्क्विरल में कन्वर्ट हो गई और उसने मेरे ऊपर अटैक कर दिया। तो फिर मैंने उससे फाइट की और फिर मैंने उसको मार दिया। और फिर मैंने जाकर उस VILLAGER को आज़ाद किया और उसने कहा कि मुझे blood villager ने यहाँ पर कैद किया था। तो फिर उसको मैंने कहा कि तुम मेरे साथ चलो। और डे 43 से लेकर 45 तक मैं उसको अपने बेस पर ले आया और यहाँ पर काफी सारे और विलेजर्स भी आ चुके थे। तो फिर मैंने उनके लिए कुछ घर बनाए और फिर मैंने अपने स्टैचू पर काम करना शुरू किया। अब मेरा स्टैचू ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था। इसके बाद मैंने सोचा कि क्यों ना मुझे नेदर में जाना चाहिए। तो फिर डे 46 से लेकर 48 तक मैं केव में गया और वहां पर मैंने काफी सारा ऑब्सीडियन माइन किया। तो तभी मुझे वहां पर कुछ डायमंड्स भी मिल गए और वो माइन करके मैंने अपने लिए एक डायमंड का कंप्लीट आर्मर बना लिया। और फिर मैंने वो नेदर पोर्टल बनाया और मैं नेदर पोर्टल के अंदर चला गया। और थोड़ा आगे जाते ही मुझे वहां पर वो दोनों म्यूटेंट विलेजर्स मिल गए जिन्होंने पहले मुझे ट्रेन किया था, जो कि कुछ मॉब से फाइट कर रहे थे। तो फिर मैं उनकी हेल्प के लिए चला गया और हमने मिलकर उन सबको मार दिया। तो उन्होंने मुझे thank you बोला और उन्होंने मुझे कहा कि हमें तुम्हारी अभी और भी जरूरत पड़ेगी क्योंकि एक बीस्ट ने हमारा टोटम ऑफ रीजनरेशन चोरी कर लिया है और हमें उससे वो वापस चाहिए। और फिर इसके बाद डे 49 से लेकर 51 तक मुझे एक जायंट नेदर बेस पर लेकर आए। उसके बाहर कुछ मॉब्स थे तो हमने मिलकर उन सबको मारा और फिर हम लोग उस बेस के अंदर चले गए और वहां पर वो एक्वर किंग था। तो हमने जाकर उससे फाइट की, लेकिन वो अपने आप को क्लोन करने लगा। तो हमने उनसे फाइट की और उस म्यूटेंट VILLAGER ने उस मेन वाले एक्वर किंग को मार दिया और फिर उसने वो टोटम ले लिया। और फिर उसके बाद हमने देखा कि वो दूसरा वाला म्यूटेंट VILLAGER बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं कर रहा था। और जैसे ही हम उसके पास गए तो उसने हर चीज के लिए हमें thank you बोला और फिर वो मर गया। उसके मरने पर वो दूसरा म्यूटेंट VILLAGER काफी ज्यादा दुखी था और मुझे भी काफी ज्यादा बुरा लग रहा था। और तभी वो म्यूटेंट VILLAGER वहां से चला गया। मैंने उसका पीछा करने की कोशिश की लेकिन पता नहीं वो कहाँ चला गया था। और फिर इसके बाद डे 52 से लेकर 54 तक मैं एक जगह पर पहुंचा जहां पर मुझे एक जायंट एंटिटी मिला, लेकिन वो फ्रेंडली था, वो मुझे कुछ भी नहीं कह रहा था। और वो ऐसे बात करने लगा जैसे वो मुझे जानता हो। और फिर उसने मुझे बताया कि उसने ही ब्लड विलेजर्स को बनाया है। तो फिर मैंने उससे ब्लड पिलीजर्स के बारे में पूछा तो उसने मुझे बताया उसको भी मैंने ही बनाया था। तो मैंने उसको बताया कि किस तरह वो ब्लड पिलीजर अब इस पूरी minecraft के लिए खतरा बना हुआ है और मैं उसको रोकना चाहता हूँ। और तभी उसने मुझे एक स्वॉर्ड दी और उसने मुझे कहा कि ये तुम्हारी हेल्प करेगी। और फिर मैंने उसको thank you बोला और डे 55 से लेकर 57 तक मैं ओवरवर्ल्ड में वापस आ गया। लेकिन पोर्टल की दूसरी तरफ कोई मेरा वेट कर रहा था। तो मैंने उससे पूछा कि तुम कौन हो, तो उसने मुझे बताया कि मुझे उस ब्लड पिलीजर ने भेजा है। तो मैंने उससे कहा कि क्या अब तुम मुझे मारोगे? तो उसने कहा नहीं, बल्कि मैं तो उस ब्लड पिलीजर को मारना चाहता हूँ। तो मैंने उसको कहा कि मेरे पास एक प्लान है, क्यों ना तुम उस ब्लड पिलीजर के पास वापस जाओ और तुम्हें कोई भी इंफॉर्मेशन मिले तुम आकर मुझे बताना। तो उसने कहा ठीक है, और फिर वो चला गया। फिर इसके बाद मैं अपने बेस पर वापस आया और मैंने अपने स्टैचू पर काम करना शुरू किया और फिर मैंने उस स्टैचू को फाइनली कंप्लीट कर लिया। गाइस आपको स्टैचू कैसा लगा मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना।
फिर इसके बाद जैसे ही मैं उस village में गया तो एक VILLAGER दूसरे village से बात कर रहा था और वो कह रहा था कि ये blood villager हमारी मदद करने के बजाय हमें अपना गुलाम बना रहा है, वो हमारा किंग बना हुआ है। तो मैंने उसको जाकर टोका और मैंने उसको कहा कि मैं तुम्हारा किंग नहीं हूँ, बल्कि हम एज अ फ्रेंड यहाँ पर रहते हैं। तो उसने कहा कि तुम हमारे किंग बनने के लायक भी नहीं हो, अगर तुम इतने पावरफुल हो तो मेरे साथ फाइट करो, हम दोनों वन वी वन करते हैं। तो मैंने कहा ठीक है। और फिर इसके बाद डे 58 से लेकर 60 तक हम लोग एक एरिना में पहुंचे और वहां पर हमने वन वी वन करना शुरू कर दिया। वो VILLAGER एक काफी अच्छा फाइटर था, लेकिन उसका मेरे सामने कोई भी मुकाबला नहीं था। और फिर मैंने उसको फाइनली मार दिया। और अभी मैं उस एरिना में ही खड़ा था कि तभी मेरे पास एक पिलीजर आया और उसने मुझे कहा कि मैं उस blood villager का भाई हूँ। तो मैंने उसको कहा कि तुम मेरे पास क्या करने आए हो? तो उसने कहा कि मैं तुम्हारी मदद करने के लिए आया हूँ। और फिर डे 61 से लेकर 63 तक हम लोग अपने village पर वापस आए। तो मैंने देखा कि वहां पर वो blood villager भी खड़ा था जो कि मेरे उस स्टैचू को जला रहा था। तभी वो अपने भाई को कहने लगा कि तुम धोखेबाज हो। तभी उन दोनों भाइयों की आपस में फाइट हो गई, लेकिन वो blood villager काफी ज्यादा पावरफुल था और उसने अपने भाई को हरा दिया और वो वहां से चला गया। तो फिर मैंने उस पिलेजर के भाई को तसल्ली दी और मैंने कहा कि एक दिन हम इसको जरूर हराएंगे। और फिर मैंने और कुछ विलेजर्स ने मिलकर अपने स्टैचू को दोबारा से ठीक किया। और अभी मैं उस स्टैचू को ही देख रहा था कि तभी वहां पर वो म्यूटेंट VILLAGER आ गया और उसने मुझे कहा कि अब मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं तुम्हारे साथ रहूं। तो मैंने उसको कहा ठीक है। और फिर इसके बाद डे 64 से लेकर 66 तक मैंने उस ब्लड फॉरेस्ट में जाने का फैसला किया। और जैसे ही मैं उस ब्लड फॉरेस्ट में पहुंचा तो मैंने देखा कि वहां पर वो ऑब्जर्वर था और उसके साथ एक मॉन्स्टर था जो कि बिल्कुल एक आई की तरह का था। और तभी वहां पर वो blood pillager आ गया और वो आई मॉन्स्टर उस blood pillager के अंदर मर्ज हो गया, जिससे वो blood pillager एक बहुत ही स्केरी मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो गया और फिर वो वहां से चला गया। इसके बाद मैं उस ऑब्जर्वर के पास गया तो उसने मुझे कहा फॉलो मी। और फिर डे 66 से लेकर 69 तक हम लोग एक डार्क फॉरेस्ट में पहुंचे। तो मैंने उसको कहा कि मुझे बताओ कि वहां पर क्या हुआ, वो सब क्या था। तो उसने मुझे बताया कि उस मॉन्स्टर का नाम था ऑल सीइंग आई और वो एक इविल गॉड है और वो चाहता है कि वो इस पूरी वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर दे और उसको कोई भी नहीं रोक सकता। मैंने उसको कहा कि मैं उसको रोकूंगा, तो उसने कहा कि तुम नहीं रोक सकते। तो मैंने उसको कहा कि मैं उन पुरानी किताबों को नहीं मानता, उनमें जो भी लिखा है मैं उनको गलत साबित करके दिखाऊंगा और उसको हराऊंगा। और फिर डे 70 से लेकर 72 तक मैं अपने बेस पर वापस आया। तो मैंने जाकर उस blood pillager के भाई को वो सब बताया। तो ये सुनकर वो काफी ज्यादा गुस्सा हो गया और उसने कहा कि मुझे पता है कि उसका बेस कहाँ पर है और अब मैं जाकर उसको खत्म कर दूंगा। मैंने उसको रोकने की कोशिश की लेकिन वो नहीं रुका। तो फिर मैं भी उसके पीछे जाने लगा। तो फिर वो एक बहुत ही बड़े बेस के सामने पहुंचा और फिर डे 73 से लेकर 75 तक वो उस बेस के अंदर चला गया। और फिर हम उस मॉन्स्टर के पास पहुंचे और हमने उससे फाइट शुरू कर दी। और तभी फाइट के दौरान उस मॉन्स्टर ने अपने भाई को एक इविल पिग में कन्वर्ट कर दिया और वो पिग मेरे ऊपर अटैक करने लगा, जिसकी वजह से मजबूरी में मुझे उसको मारना पड़ा।
जिसका मुझे काफी ज्यादा बुरा लगा। और फिर डे 76 से लेकर 78 तक मैं किसी तरह अपनी जान बचाकर वहां से भाग आया और तभी मुझे वो पिलेजर मिला जिसको मैंने द blood villager पर नजर रखने के लिए भेजा था। तो फिर मैंने उसको बताया कि किस तरह वो blood villager एक बहुत ही स्केरी मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो गया है और अब तुम्हारा उसके पास कोई काम नहीं है, अब तुम मेरे साथ चलो। और फिर हम लोग मेरे बेस पर आ गए। और फिर डे 79 से लेकर 81 तक मैं उस विच के पास गया। तो मैंने उसको कहा कि तुम मेरी हेल्प करो ताकि मैं अपने आप को अपग्रेड कर सकूं और उस मॉन्स्टर से फाइट कर सकूं। तो उसने मुझे कहा कि मैं कोशिश कर सकती हूँ, इसके लिए मुझे कुछ मटेरियल्स चाहिए। तो फिर मैं वो मटेरियल्स कलेक्ट करने के लिए चला गया। इसके बाद डे 82 से लेकर 84 तक मैं ऑब्जर्वर ऑफ डेथ के पास गया। तो फिर मैंने उसको रॉ मीट दिया और उसने मुझे ब्लड दे दिया। इसके बाद मैंने एक एप्पल कलेक्ट किया। अब मेरे पास सब मटेरियल पूरा हो चुका था। इसके बाद डे 85 से लेकर 86 तक मैं अपने बेस पर वापस गया और वहां जाकर मैंने अपने स्टैचू में कुछ चेंजेस किए। गाइस जल्दी से नीचे कमेंट करके बताओ कि स्टैचू अब आपको कैसा लग रहा है। इसके बाद डे 87 से लेकर 89 तक मैं उस विच के पास वापस चला गया और उसको वो मटेरियल दे दिए और फिर उससे उसने मुझे एक पोशन बना कर दिया और जैसे ही मैंने उसको पिया तो मैं एक बड़े blood villager में कन्वर्ट हो गया और अब मेरे पास कुछ और हर्ट्स भी आ चुके थे। और इसके अलावा उसने मुझे एक और वेपन भी दिया जो कि एक गन थी। फिर इसके बाद मैंने उसको thank you बोला और मैं वहां से चला गया। इसके बाद डे 90 से लेकर 92 तक मैं अपने बेस पर वापस जा रहा था कि तभी एक डेजर्ट में मेरे ऊपर एक जायंट हस्क ने हमला कर दिया। तो मैंने उससे फाइट की और अपनी उस गन की हेल्प से उसको फाइनली हरा दिया। फिर इसके बाद मैंने सोचा कि क्यों ना मुझे उस नेदर वाले मॉन्स्टर के पास जाना चाहिए, हो सकता है कि वो मेरी कोई हेल्प कर सके। और फिर मैं नेदर पोर्टल के अंदर चला गया। इसके बाद डे 93 से लेकर 94 तक मैं नेदर में पहुंचा, लेकिन काफी देर तक ढूंढने के बाद भी मुझे वो नहीं मिल रहा था। तभी मुझे एक पिगलिन मिला, तो मैंने उससे उस बीस्ट के बारे में पूछा तो उसने मुझे कहा कि इसके लिए मुझे 10 डायमंड्स देने होंगे। तो फिर मैंने नेदर से कुछ गोल्ड नगेट्स माइन किए और फिर उनसे गोल्ड बनाकर मैंने उस पिगलिन को दे दिया और उसने मुझे रास्ता बता दिया। और फिर डे 95 से लेकर 96 तक मैं फाइनली उस बीस्ट के पास पहुंचा। तो मैंने उस बीस्ट को जाकर सब कुछ बताया कि किस तरह उस ऑल सीइंग आई को फाइनली उस blood villager की बॉडी मिल गई है और वो एक मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो गया है। तो मैंने उसको कहा कि उसको हराने के लिए मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। तो फिर उसने मुझे कहा कि इसके लिए मुझे अपनी बॉडी भी छोड़नी होगी। और फिर तभी वो मर गया और उसने वहां पर कुछ नेदरराइट ड्रॉप किए, तो मैंने वो कलेक्ट कर लिए। इसके बाद डे 97 से लेकर 98 तक मेरे ऊपर कुछ स्पिरिट्स ने अटैक कर दिया, तो मैंने उन सबको मारा और फिर मैं फाइनली नेदर पोर्टल तक पहुंच गया। और फिर डे 99 को मैं फाइनली ओवरवर्ल्ड में आ गया और अपने बेस पर पहुंच गया। और फिर मैंने अपने डायमंड आर्मर को नेदरराइट आर्मर में कन्वर्ट किया। फिर इसके बाद मैंने उन सभी विलेजर्स को जाकर बताया कि मैं उस blood villager से फाइट करने जा रहा हूँ और हो सकता है मैं वापस ना आऊं। तभी वो म्यूटेंट विलेजर मेरे पास आया और उसने कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। और फिर फाइनली डे 100 को हम लोग उसके बेस पर पहुंच गए और फिर हमारी फाइट स्टार्ट हो गई। वो काफी ज्यादा पावरफुल था, लेकिन तभी उसने उस म्यूटेंट विलेजर को मार दिया। ये देखकर मुझे काफी ज्यादा बुरा लगा और अब मुझे काफी ज्यादा गुस्सा भी आ गया था। और फिर मैंने फाइनली उसको हरा दिया।
तो गाइस ये थी हमारी वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और हाँ गाइस ये वीडियो सामने आ रही है इसको भी चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलना।